रामानुजा चार्जंक जिवनी पंचम भाग शाधारणा तो लकंक धारणा वैस्नव धर्म धर्मान धतारे परिकुर्णा किन्तु लक्षकले देखा जाईजे जगतरे प्रचलित कनसी धर्म एद शरू सम्पुर्णा रुपे मुक्तनु है निजा संप्रदायर गौरव और अन्य संप्रदायर हिनता सकड़ धर्मा अबलंबि माने समभावरे घसना करिशां दि केबल जे धर्म समंधरे मानाव मनर एही दुर्बलता प्रकास पाई ताहनु है सो जातीर भासा आचार व्यवहार खाद्य वस्त्र एपरिकी देहर बन्न अगठन एबं पसाक परिशदरे मनुस्य सोंदर्ज माधुर्ज देखिवाकु पाई किन्तु अन्य जातीर एग उडिक निंदा करिथाई मानाव बुद्धिर अपुर्णता ही ताहर सर्व वीध धर्मान्धता पाई दाई कनासी धर्म विशेशकु एथी पाई दसीमने कले अत्यन्त भोल करा हुए धर्म व्यतित एही भेदबुद्धी दुरकरिवा पाई अन्य कनासी उत्तमा उपाया नाही सकर धर्मर मुरत अत्यकु लख्यकले स्पस्ट भावरे बुझा जाईजे मनर जेउ मलीनतारु भेदबुद्धीर उत्पती सेही मलीनताकु दुरकरिवा ही धर्म समुहर एकमात्र उद्यस्यो देखा जाई जेउ मने जथारिती साधन भजन करंती सकर धर्मर से सबु साधकमाने क्रमे भेदबुष्टी रहीत है उदार अतार चरमसिमारे उपस्थित होंती सकर धर्मर प्रबर्तकमाने गटिये वाक्त्योरे कही चनती अनन्य मनरे सेमानंगर प्रदर्शित पथरे चालिले सकल दुर्बलतारू मनुस्य निस्क्रूति पाईवा किन्तु मनुस्य सधर्मरे अनन्य मना नहाई अन्य पथर दस घसना और निजधर्मर गउरव व्याक्षारे सक्ति ख्योय करे निजधर्मरे चालिवा और सम्भवा हुए नहीं से सिरुही धर्मान्धता और धर्मविद्य सर उत्पति हुए बाल्यकालरू आचार्ज रामान जंगर उदार्वतार परिचय मिले सैसबरे से सुद्र कांचि पुर्णंगु भक्ति और सेवा करू थिले जोगन अरे आत्मन अत्तिपाईं सही महापुरू संगर उचिष्ट खाइवा पाईं मध्य अध्यत हुए थिले आचार्ज रुपे धर्मप्रचार समयरे जे कनसी जातिर व्यक्ति बयस्नब सदाचार ग्रहन करीवाकु चाहिले सेताको निज संप्रदाय औरे ग्रहन करू चिले श्री रंगमरे जने सुद्र वैस्नबरम नुतु हेवारू आचार्जंक गुरू महापुर्ण ब्राम्हन मनंको नियमान सरे ताहर देहर सत्कार करीचिले एहाको प्रतिवाद करी धर्मान्धमाने आंदर न आरंभ कले पंडित महापुर्ण निजकार्ज को समर्थन करी अनेक सास्त्र प्रमान देखाईले मध्य धर्मान्धमाने निरस्त हेले नहीं खिन्तु अचार्ज देव गुरूंकु समर्थन करी विवाद भन्जन कले ब्यस्नव धर्म प्रचारक मनंकर उदार अतरे व्याध प्रभृति अनेक अनुन्न तो जाती ब्यस्नव दिख्या ग्रण करी सदाचार संपन्न होई थिले धर्मर मुडः हुची साधना साधन हीन संप्रदाई क्रमे नस्ट होई जाई सईब मने साधन छाडी दलादोडी और समाजी गतन ही व्यस्त रहु थिले ब्यस्नव गण साधना बोलरे समाज उपरे जेते प्रभाव विश्तार करी वाखुलागिले सईब गण सेते ब्रुथा इर्षारे दग्द हई आहुरी वेशी दूर बड़ है वाखुलागिले सेते बड़े कांची पुर थिला चलराज्यर राजधानी स्री रंगम्मध्य चलराज्यर अंतरगत थिला ब्रुधा चलराजांकर मुर्तु हे वारु तांकर मुर्ख निस्ठुर और पापात्मा पुत्र क्रुमिकंठ सिंगा सनरे वसिला सुजग पाई दूस्ट सईब गण चाटु बाक्योरे तांको वसकले एबं वैस्णव मानंक विरधरे उत्ते जित करियाकुलागिले कुरुमिकंठ राज्यरे घसंळाक लेजे तांकर राज्यरे समस्तों कु स्वαिब हे वाकु हे वा के बल ताहान हुए त्रतेकंख लेखीद हे वाकु हे वा सिबात परतरण नही और थात सिबढ़रु स्रेष्ठ केही नही ये परी लेखिदेवाको असम्मत्त हुई अनेक वैस्नव कठर सास्ती भगीवाको लागीले दोस्ट राजा भाविला रामानु जोही जते नस्टर मुड़ ता द्वारा लेखेईनले सब वैस्नव बसहेवे आउ से जोदी लेखिवाको असम्मत हुए ताकु मारिदेलेही सब वैस्नव भईरे सईब धर्म ग्रहन करिवे राजा रामनु जोंको धर्यानी वापाई श्री रंगम को सन्न पठाईले एई संबाद पाई आचार्य देवंको रख्या करिवापाई शिस्य गण अत्यंत व्यग्रह वाकुलागिले सेमानंगर प्रबल आग्रहरे बाध्य हई आचार्य देव ग्रोस्थर वेशरे श्री रंगमरु पस्चिमदिगकु पडायन कले तांकु पथरे रख्या करिवापाई केते जनसिस्य मध्य संगरे गले राजार सेन्न गण स्री रंगम को आशी रामानु जंग मठरे उपस्थित हैले पुरे स आचार्य देवापाई धरा है वापाई प्रस्थु तिले सइन्न गण रामानु जं मनेकरी कुरे संगु धरी नई गले राजा सभादे उपस्थित है वारू पंडितमाने मध्य रामानु जं मनेकरी कुरे संगु सास्त्रय प्रस्थ्न पचारी बाकु लगिले महापंडित स्रूतिधर कुरेशंग सवित विचार करिया पाई श्यमता काहरी न थिला सविवपंडित माने किछी समय तर्क करी निरस्त हेले सेतेवडे राजात आंकु कहीले हे बैस्नभ जदी प्राण बंचाईग अगुचा हों तेवे लेखी दियो सीवात परतरं नही निर्भिक कुरेश हास्य करी उत्तर देले द्रणम अस्ति ततह परम अर्थात द्रण ताठ हरुस्रेष्ठ आमो मानंका अंचाडरे सेर औ पसुरी परी से अंचाडरे सीवा औ द्रण नामरे दोईटी माप थिला पुरेश उपहास चड़रे सीवा अर्थारे देवतान भुजी जेपरी माप भुजुचुंती एपरी चड़ना करी सीवारु द्रण जे वेशी एक अथाटिकु सेमानूंको स्मरण कराईदेले राजा एही उपहास सुनी अत्यांत क्रधित हैले तांक आदेशरे घातक माने कुरेशंको स्मसनको नेजाई तांकर चक्षु दयको उत्पाटित कले भगवानूंको स्मरण करुकरू पुरेश स्थिरहईरहिले सरीर उपरे तांकर मुगुध्धी न थिला शे समस्तं को भितरे तांकर इस्ट देवता विश्नुंको देखिवाकु पाउ थिले तेनु घातक मानंको नारायन ग्यान अरे प्रणाम कले घातक माने ब्रह्म तेजरे दिप्तिमान कुरे संग व्यवहार रे भई पाई चक्खुईन कुरे संग रे लकदेई तांको स्रीरंगम को पठाई देले आचाज्य देव छत्म वेशरे प्ष्किम दिगगु चाली वाकु लागिले दासरो थी गविंद औ धनुर दास तांको सांगरे थिले सेमाने अहार निद्रा त्याग करी चल राज्यर वाहर कु जिवापाई अभिरत भावरे चाली चाली अवसन्न हई बडिले सस्थ दिवस रातिरे भयंकर वर्साहवागु लागिला शेमाने सेतेवेडे निड़ोगिरी निकटरे एक व्याधर गुरुहरे आस्रोयनेले सेतेवेडे दखिनांचडरे आचाप जंक कथा नजानी वालका बिरोड थीले सेही गार व्याधगन जने भक्त कर्त्रुक वैस्नवधर्मरे दिख्थीत होई थीले सेमाने जेतेवेडे आचाप जंक परिजय पाईले सेतेवेडे सेमानुंक आनंदर सिमा रहिला नही हड़मुड मधुप्रव्रुति जहा जंगलरे मिडे तहा द्वार सेमाने स्वसिष्य आचाप जदेवंक सेवाकरिवाकु लागिले से किछी दिन सेमानंक संगरे रहि विश्राम कले व्याधमाने मध्य तांकर संग पाई धन्य हैले आचाप जदेव बहु दिन हेला अन्य ग्रहन करी नहांती तेनु व्याधमाने निकटवर्ति गटिये गानारे सेमानंकर परिचित रंगदास नामक जणे ब्राम्हनर गुःकु तांको नही गले शे ब्राम्हनर इस्त्री श्री रंगम कुजाई आचार्जंग निकटवरू पूर्वे दिख्या ग्रहन करी सिले शे ओ संभावित भावरे गुरु देवंगु गुरुहरे उपस्थित देखी प्राण पने जत्न सहकारे सेवाकरिवाकु लागिले अग्निकु केवेहले लुकाईत करी रखाजाई नाही आचार्ज देवंक आगमन बार्ता शे देशरे अल्पदिनमद्जरे चतुर्दिगा कु व्यापि गला तांगु दर्सन करीवाकु और उपदेश स्रबन करीवाकु सकल स्रेनीर लक दला दला होई तांग निकटकु आसिवाकु लागिले विशेस भावरे आग्रोहनीत होई अनेके तांग निकटरे बयश्नव धर्मरे दिख्षित होईले आचार्जदेव द्वादस वर्ष से अंचलर रथिले से अंचलर र लखंगो उद्धार करिवापाई जेपरी भाववानुग इच्छारे से निर्वासित होई थिले तांगर चरित्र र प्रभावरे लके सदाचार, सत्यनिस्था, भववानंग उपासन, प्रभुति सत्गुनर अनुश्रिल न करी जथार्थ मनुश्रत्व लाभगले ज्यानिमाने कहनती पुर्भ कर्मक्रजगूं जिव सुख दुख भग करे केवेजे एकर्मा आरंभोई थिला केही तहा जानिबारे नहीं पुर्भ पुर्भ जन्मरे कृतकर्मर किछी अंस भग करिया पाई जिव गटिये देह धारन करे पुनरबार से जन्मर कृतकर्मर फड़ तत्ख्यनात भग हुए नहीं तहा संचित थाए परे कनसी जन्मरे जिव सही कर्मर फड़ भग करे किन्तु कनसी गभीर पाप बापुन्यकले तहार फड़ ए जन्मरे ही भग करिया कुए उस्ट क्रूमिकंठ निरिह निरपराध जगतर मंगलकारी महापुर्समानंको जातना देई जेव महापाप कला तहार फड़ रे तहार गळा रे ए परी भग कर घाहला जे से थीरे क्रूमिकुडिक घुरीबुलिले लके तहार नाम उच्चारण करीवाखु घुरुनाबध कले क्रूमिकंठ नाम रे से परिचित हैला असह निय जातना भग करी से देहत्याग कला क्रूमिकंठ र दुसकार्ज पाईं तहार आत्मियमाने मध्य पुत्यक्त होई थीले विश्यसत तहार भयंकर परिणाम देखी समस्ते भई भित हैले तार मृतुपरे तार पुत्र सिंगासन आरहन करी परम समाधरररे ससिस्य अचार्ज रामान जंकु श्रीरंगम कु फेरियासिवाकु आउहान कले चल राजपुत्रर आउहानरे अचार्ज देव दखिनान चलरु श्रीरंगम कु फेरियासिवाकु रस्तुत हैले एही संबादपाई जादबाद्री दिर भक्तमाने तांकर विरह भईरे अति कातर हेले आचार्जदेवंको अभाव किंचित परिमानारे दुरकरी वाफाईं सेमाने तांकर अगटियो मुर्तिनिर्मान करी रखिले द्वादस वर्ष परे आचार्जदेवंको नर्बार श्री रंगम को फेरिया शिले एही किची वर्ष मध्यरे श्री रंगमर अवस्था अति सचनिया हई परी शिला दूस्टर आजार भईरे बैस्नव मने श्री रंगम त्याग कले केवल अधियोंको सेवकमाने अति कस्टरे श्री रंगम नाथंको सेवा परिचावलना करू थिले नगर अटी जपरी अरण्यरे परिणावत हई थिला आचार्जद रंगमनु जब फेरिया सिवारू बैस्नव मने जिये जेंउठा दि थिले समस्ते अति उस्साहरे श्री रंगम को आशी समवेत हई ले ग्रमे राष्टाघाट अमठमंदिर अर संस्कार कराहला नगर अटी पुर्वफरी पुनरबार उस्सव मय हयुठिला काहरी काहरी मतरे पुरेश रामानु जंक वेशरे राज सन्नंक द्वारा धराहे वारू अचार्जंक सिस्य अवस्वड़ गुरू सहे पांच वर्ष बयसक अति बुरुधा महापुर्णमध्य तांक संगरे जग दियंती घातको गन तांकर चक्खुमध्य उत्पाटित करंती तहाद द्वारा तांकर देहत्याग हुए घातको गन पुरेशंक कु स्रीरंगम कु पठाई देई थिले किन्तु राजांक भवयरे मंदिर अर पुजारिमाने तांकु सेठारे स्थान देले नहीं कुरेशं बुरुसोभाध्द्री नामक स्थान कु जाई इस्ट चिन्तारे मगन रहीले अचार्जदेव श्रीरंगम कु फेरियासी सर्वा प्रत्मे कुरेशंको डखाई बठाई ले तांकु राजार अत्याचारर रख्या करियाकु जाई कुरेशंको ये दुर्द्धस अचार्जदेवंको असहन या बध हैला से दिने कुरेशंको आदेस देले बस्स तुमे कांची प्रकु जाई स्री बरदर आजंको चरण अरे चक्खु पाई प्रार्थना करो गुरुगत प्राण कुरेशं गुरुणको आदेस अनुसारे कांची प्रकु गले किम्तु बरदर आजंको मंदिरकु प्रवेशं करिवा मत्त्रे बिभर होई चक्खु फेरिवा पाई प्रार्थना करीपारीले नहीं बरण चाहीलेजे जेउं घातको तांकर चकुत पाटना करीथिला से जपरी मुक्ति पाई कुरेश गुरुंको निकटो कु फेरियासी एई घात्राना निवेदन करीवारू आचार्ज देव तांको पुनर बार चक्खु पाई प्रार्थना करीवा पाई पाई कांची को पठाई ले शे एवे मध्यो गुरुंको आदेश रख्या करिवा को असमर्थ हिले ज्यान भक्ति मुक्ति दाथांको निकटोरे ख्यनास्थाई चक्खु पाई प्रार्थन करिवा पाई अий। लज्या बोध करे शे एवे मज्य प्रार्थना कले कुरुमी कंठ ज्यपरी मुक्तिलाभ करे एहा सुनी आचार्ज देव तांको आदेस कले बस्ष ए थरक किन्तु मर आनंद पाई तुम्हे मर आदेस रख्या करो कुनर बाद गाई गुरुम को आदेस रे चक्षु विख्या करी नियो गुरुबाक्त्य और मर्ज्यादा रख्या करी वापाई शुरेश चक्षु पाई प्रार्थना कले प्रार्थना सेसम है उनु पुरेशंग द्रुस्ति सक्ति पुर्वापरी संपुर्ण प्रकासि तहला एही आस्चर्ज घटना देखी भर अविश्वासी व्यक्ति मध्य भक्त अभक्तिर महिमारे विश्वास लाभगरी धन्य हले बर्तमान आचार्ज रामानु जंगर वयस साथिय वर्ष तांकर असाधरन कार्ज समुह देखी तांक समस्ते देवता ज्यान अरे भक्ति करिवाकु लागिले तांक अनुग्रहरू हजार हजार लक ज्यान भक्ति लाभगरी धन्य हले श्रीरंगम सर्गतुल्य अनन्दमय फयोठिला संप्रदायर भृध भक्तगण धीरे धीरे देहत्याग करिवाकु लागिले परासर वेदव्यास और पुर्णाचार्ज प्रभृति तरुणमानंकु अचार्जदेव सिख्यादेई संग परिचाड़ना करिवापाई उपजुक्त करी गढ़िले समानंक मज्धरु परासरंकु विशाळ वष्णव संप्रदायर सासन पाईं समर्थ विवेचना करी समाजरु नेत्रुत्त्व पदर्य प्रतिस्थित कले निर्भासनरु फेरियासी रामानुज आहुरी साठिय बर्स जिवित थिले एही समयर घटनार कनसी विवरण जना जाई नहीं तेवे अन्यान्य महापुरुस मानंकर काज्याबडी आलचना करी आमे केते उडिये विशय अनुमाहन करी पारु देखा जाई कनसी देशरे महापुरुस जन्मग्रहन कले तांकर प्रचन्ड चिन्तातरंग प्रतेक मनुस्यर मस्तिस करे आघात करी सिमानंकर अंतररर सुप्त सत्प्रवृति गोडिकु जाग्रत कराए सेतेवेडे कर्मीर कर्म चिन्तासिलर चिन्ता केबड कल्यानर पथरे चाडित हो थाई देखा जाई महापुरुस मानंकर असे मानंकर शिष्य अनुसिष्य मानंकर चरित्रर संदर्य अइस्वर अनुभूतिर आनंदकु लख्य करी अन्यान्य धर्म संप्रदाई दला दलीर भाव चाडि निज निजर साधनारे अधिकतर मनजगी भईथांति एपरिकी धर्म साधक मानंकर उस्साह संक्राम कहई शिर्प साहित्य बानिंच प्रगृति संसारर काड्जरे कर्मी मानंकर कर्म सिवरता भृधि करे एई भाव अरे महापुरुस मानंकर आगमन अरे मानव समाजर उन्नतिर समस्त रुद्ध द्वार खलिजाई आचार्ज संक्राम क परे भारत भासिंद जिवन अरे आचार्ज रामानु जंक आदर्शर प्रभाव औ समान्य औ अतिगभिर मनस्षर भक्ति विश्वास केते विचित्र रुपेजे आत्म प्रकास करे निम्न लिखित घटना दयो ताहर निदर्शक जने सरल ब्राम्हन एकदा आचार्ज निकटरे तांकर कहसी प्रकार सेवाकरिया फाई आग्रह प्रकास करनती आचार्ज रामानुज तांकर निकटरे एपरी गटिय अध्भुत प्रस्ताव रखंतीजे से नित्य संध्या पुजार पुर्वे ब्राम्हन र पादा उदक पायान करिवाकु चाहांती प्रती दिन पादा उदक देले तांकर सवुठ हरु वेशी सेवा करिवा हुआ शरण ब्राम्हन सेथिर सम्मत हेले आचार्ज देवंकु नित्य निजर पादो उदक देवा तांकर गटिय ब्रत हेला दिने आचार्ज देव निमंत्रित होई जने भक्तंको ग्रुहरे सारा दिन रहंती राती एक प्रहर समयरे मठकु फेरियासी से जानिवाकु पाईले जे भक्त ब्राम्हन ती आजी पादो उदको देई शेवा करिन परिवारु अनाहार रे सारा दिन तांको अपेख्षारे बथिछन दिये आचार्ज देव व्यस्त होई तत्योनात तांकर पादो उदको ग्रहन कले सेतेवले ब्राम्हनों से दिनरो कर्तव्यों सेसहला भावी गुरूहकु फेरियासीले एपरी निर्भिचारों सेवार भावो और कर्तव्यों निष्ठा अती दुल्लभो दिने गटिये गप बाडिका दधी विक्रय करीवाकु मठकु आसे दधी प्रयकरी मुल्य देवाकु टिक्ये विळम्बहवारू बाडिका सेठारे अपेख्या करुछीला एई समरे ताकु किची प्रसाद खाइवाकु दिया हुए साधुमानुकु विश्यसत आचार्ज देवांकु देखु देखु तार मनरे हटाद गटिय अत्भुत भावर उदयो हेला शे दधीर मुल्य नेवाकु आसम्मत्त हेला एबं ताकु मुक्त करीदेवापाई आचार्ज देवांकु मिनति करीवाकु लागिला तार पिलाडी आमी देखी अनेक प्रकार बुझाईले मध्य शे किछीरे निरस्त हेला नही बाडिका क्रमे जेपरी आहुरी वेशी व्याकुड धेवाकु लागिला बेड़ बेड़े देखा जाई पूर्भ जन्मर संस्कार पमसी गटिये समान्य अनुकुड घटनाको अबलम्बन करी हटात जाग्द्रत होई जाई साधुमाने भाविले प्रसाद खाईवा फोलरे एहार पूर्भ संस्कार एपरी प्रबळ होई आत्मप्मखास करी छी ताहकु क्यों थी रहले सान्ती करीन परी आचार्जों देवा कहीले जे बेंकोटा चलोरे नाराणंको निकटोगु कले ही बाडिकार मनवासना पुर्ण हब आचार्जोंको उपरे ताहार पुर्ण विस्वास से कहिला से मोग अथा विस्वास करीवे काहीं की आपन पत्र लेखी दियंतु मुँ ताहा नेई नाराणंको निकटोगु जीवी बाडिकार सरण चारे मुग्द हई आचार्जों देवा गटिये चिठी लेखी देले किछी दिन परे समस्थे सुनी आस्चर्जो हेले जे बाडिका बेंकोट चड़कु जाई नाराणंको सम्मुखरे सास्टांगो प्रणाम करिवा पाई माटिरे जे पडिला आउ उठिला नाहीं समाधी जगे ताहार देहत्यागो हेला कठर साधनारे जहा लाभ करिवा कठिन के बड़ विश्चास बड़रे गटिये मुर्ख बाडिका तहा लाभ कला आचाप्जर आमानु जोंग बयास सहे कडिये वर्ष पुर्ण हेला से सिग्र देहत्यागो करिवे बुझी परी भक्त मने स्रीरंगमरे गटिये औभुतपुरी रे गटिये तांगर मुर्ती स्थापन कले देहत्यागर दिने दोईदिन पुर्गरु से तांगर प्रचारीत धर्मर सारमर्म संख्य परे समवेत सिस्थ्यवणंगु बुझाई देले एकार्ष समितिरिश्खिष्टाब्द माघमासर सुक्लात समिर मध्ध्यान समरे गविदंग कलरे मस्तक एबं आंध्रपुर्णंग कलरे चरण दय रखी आचार्च रावानोज महा समाधी लाभगले तांकरो स्थुड़ देह पंच भुतरे मेशिगला किन्तु मानव जाती समुखरे सेजयु महाना दर्श रखी ले ताहा चिरकार मनस्य को कल्यान रपथ प्रदर्शन करीब ओम सांति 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 हरियों तत्सत् हूँ हूँ हूँ